नमस्कार TRAINEES, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं इंस्ट्रक्टर कम्युनिटी की खास पेशकश करियर न्यूज़ में। तो TRAINEES, अभी मैं UBTER के पोर्टल में हूं। UBTER का ये जो पोर्टल है U B T E R dot in आप लिखेंगे गूगल क्रोम में तो आपको इस तरह से पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम का सेक्शन खुल जाएगा। तो जो महत्वपूर्ण खबर आप लोगों के लिए ये है कि जो हमारे बच्चे ITI के बच्चे हैं, जो पॉलिटेक्निक में, जो पॉलिटेक्निक में एंट्रेंस लेना चाहते हैं, पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना चाहते हैं उत्तराखंड में, उनके लिए बहुत बड़ा चेंज किया गया है। अब आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम पहले लिया जाता था ITI के बच्चों का, उनको एडमिशन देने के लिए वो समाप्त कर दिया गया है। अब आपको सीधे मेरिट के आधार पे एडमिशन मिलेगा। ठीक है, तो इसका मैं आपको नोटिफिकेशन भी दिखा देता हूँ। ठीक, ये जो नोटिफिकेशन है केवल ई और पी के लिए जारी किया गया है। इसमें लिखा है यहाँ पे ग्रुप ए, ग्रुप ए का मतलब इनका है डिप्लोमा इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष में LATERAL ENTRY के माध्यम से प्रवेश। तो जो बच्चे हमारे ITI के सीधे सेकंड ईयर में प्रवेश लेते हैं उनको ग्रुप ए के तहत आते हैं और उसको LATERAL ENTRY बोला जाता है। ठीक, तो इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि पाठ्यक्रमों में अभ्यर्थी को सीधे न्यूनतम शैक्षिक अर्हता के आधार पर मेरिटवार प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। ठीक, जो आपको एडमिशन मिलेगा मेरिट के हिसाब से मिलेगा और न्यूनतम शैक्षिक अर्हता का मतलब है जो आपका क्वालिफिकेशन उसमें रहता है। जैसे ITI वालों के लिए क्या हो गया, न्यूनतम शैक्षिक अर्हता ITI होगी, तो आपकी जो ITI में आपकी जितनी परसेंटेज बनी है उसके आधार पर आपको मेरिट के आधार पर ये आपको पॉलिटेक्निक में भी एंट्रेंस देंगे। ठीक, आगे लिखते हैं, उक्त पाठ्यक्रमों में प्रवेश के इच्छुक छात्र परिषद की वेबसाइट से विवरण पुस्तिका डाउनलोड कर विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उक्त पाठ्यक्रमों में प्रवेश प्रक्रिया की जानकारी हेतु विज्ञापन काउंसलिंग के समय जारी किया जाएगा। ठीक है, तो ये जो ग्रुप ए में जिनको एडमिशन लेना है, ITI बेस में जो पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, क्योंकि पॉलिटेक्निक वैसे तीन साल का होता है, जिनको ITI के बेस में जो दो साल का पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं सेकेंड ईयर में एंट्री लेके LATERAL ENTRY, उनके लिए अब मेरिट लगा दी गई है। ठीक है, तो अब आपका कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होगा। जिनके नंबर बहुत अच्छे हैं ITI में उनके लिए खुशी की बात है, क्योंकि अब उनको एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अलग से पढ़ना नहीं पड़ेगा। मगर जिनके नंबर ITI में अच्छे नहीं आ पाए हैं उनके लिए बहुत ही सैड न्यूज़ है, क्योंकि ITI में नंबर एक बार जो आ गए वो आ गए, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। एंट्रेंस एग्ज़ाम में तो एक बार को ये रहता है कि अगर मेहनत करेंगे तो फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम में अच्छे नंबर ले ले आएँ दोबारा से, नहीं हुआ तो फिर उसको कोशिश करें अगले साल। मगर मेरिट सिस्टम में यह है कि एक बार जो आपके ITI में नंबर आ गए वो आ गए। दूसरी चीज़ इसमें यह है, जो हमारा ITI का कोर्स है इसमें हमारे प्रैक्टिकल और सेशनल के नंबर काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखते हैं। जैसे मैं आपको उदाहरण दूँ ITI का, तो जैसे हमारे जो नंबर सिस्टम है वो इस तरह से रहता है कि ट्रेड थ्योरी के मान आपके सौ नंबर होते हैं, उसके बाद इंजीनियरिंग ड्राइंग के आपके पचास नंबर हो गए, और वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस के आपके पचास नंबर, ठीक, और उसके बाद आपके जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल पचास नंबर। तो इनको आप जोड़ेंगे कितना हो गया, सौ, पचास, डेढ़ सौ, पचास, दो सौ और पचास, ढाई सौ। तो जो ढाई सौ नंबर हैं ये आपके खुद के जो एग्ज़ाम आप देंगे ऑनलाइन उसके बेस में होगा। बाकी आपके ढाई सौ नंबर प्रैक्टिकल के होते हैं और सौ नंबर आपके किसके होते, सॉरी, और दो सौ नंबर आपके होते हैं सेशनल के। तो ढाई सौ प्लस दो सौ कितना हो गया, साढ़े चार सौ, ठीक। तो एक तरफ आपके साढ़े चार सौ नंबर है और एक तरफ आपके ढाई सौ नंबर है। और बाकी जो साढ़े चार सौ नंबर हैं प्रैक्टिकल और सेशनल के, कॉलेज के हिसाब से बहुत ज़्यादा वेरी कर जाते हैं। कई बार कई जगह पे सेशनल में बच्चों को बहुत अच्छे नंबर देते हैं कई कॉलेज, कई कॉलेज बच्चों को सेशनल में अच्छे नंबर नहीं देते, ठीक है। तो ये मेरिट एक तरह से इक्वलिटी शो नहीं करता ITI की। और दूसरी तरफ जो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं, कई बार क्या होता है, अगर ये एग्जामिनर पे भी बहुत ज़्यादा निर्भर कर जाता है कई बार ITI में कि अगर एग्जामिनर्स काफ़ी अच्छे आते हैं तो कई बार उनको अच्छे नंबर देते हैं और कई बार नंबर डाउन कर देते हैं। तो इस तरह से जो मेरिट सिस्टम है ये इससे थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, ठीक। मगर यही मेरिट के हिसाब से ही आपका इस बार जो आपका एंट्रेंस है वो होना है। तो जिन बच्चों के अच्छे नंबर हैं वो लोग काफ़ी अच्छे से उनको एडमिशन मिल जाएगा पॉलिटेक्निक में बिना एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए। और जिनके नंबर कम हैं और ITIs में, वो उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने में काफ़ी दिक्कत होगी उनको, या फिर नहीं भी मिलेगा, ठीक है। तो ये था आज की हमारी वीडियो LATERAL ENTRY से रिलेटेड। एक वीडियो हम और बनाने की कोशिश करेंगे करियर गाइडेंस के अंतर्गत, जिसमें हम बताएंगे आपको LATERAL ENTRY लेना, जिससे पॉलिटेक्निक करना आपके लिए कितने फ़ायदेमंद रहेगा और मतलब उसके क्या-क्या मेरिट्स हैं, क्या डिमेरिट्स हैं। अ, क्योंकि हम पहले एक वीडियो बना सकते हैं कि ITI के बाद क्या करें, करियर ऑप्शंस आफ्टर ITI, तो उसी का एक्सटेंडेड पार्ट वो वीडियो रहेगी कि पॉलिटेक्निक एज अ ऑप्शन कैसा है ITI के बाद अगर आप करना चाहेंगे। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज की हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।